बोंगो एक हिंदी धारावाहिक है जो DD National चैनल पर प्रसारित होती है। कहानी के मुख्य पात्रों में सूरज थापड़, सुष्मिता दान, स्वप्निल जोशी है, जिन्होंने सीरियल में जान डाल दी है। मनुष्य सदैव इस पृथ्वी के बाहर के जीवन के बारे में सोचते हैं, अर्थात क्या उनके जैसे जीव कहीं और ब्रह्मांड में मौजूद हैं? बोंगो भी ऐसा ही एक प्राणी है। बोंगो जाप्टा ग्रह का एक जीव है। उसके पास विशेष शक्तियां हैं, जिनमें गायब होना, जादू करना शामिल है और वह मनुष्यों से अधिक बुद्धिमान है। जाप्टा ग्रह के लोग पृथ्वी के लोगों की तुलना में बहुत अधिक विकसित है, अर्थात वहाँ कोई बीमारी नहीं है, कोई गरीबी नहीं है और सभी लोग बीस हज़ार से ज़्यादा वर्षों तक जीवित रहते हुए खुश है और संतुष्ट हैं। जाप्टा ग्रह पर राजा टोंगो का शासन है, जिनकी एक पत्नी फोंगो और बच्चा राजकुमार बोंगो है। चूँकि बोंगो अपने पिता के बाद राजा बनने वाला है, इसलिए उसके पिता उसे समझाते हैं कि वह कैसे राजा बने। टोंगो का एक बड़ा भाई है जिसका नाम चोंगो है, जो इस बात से नाराज़ था कि जब उनके पिता मर रहे थे तब टोंगो को राजा घोषित कर दिया गया था। उनके पिता जानते थे कि चोंगो अहंकारी था और जाप्टा के लोगों को अपना सेवक बनाना चाहता था। उनके पिता ने उन्हें मौत की सज़ा सुनाई और उनकी मृत्यु हो गई, लेकिन उनके बेटे अरंगो को अपने पिता के साथ इस अन्याय को पसंद नहीं आया और उसके बाद वह गायब हो गया। 300 वर्ष के बाद अरंगो ने टोंगो को चेतावनी दी है कि वह जाप्ता को अपना बना लेगा और अपने राज्य पर कब्जा कर लेगा। टोंगो को पता है कि अरंगो पृथ्वी ग्रह पर है। टोंगो चाहता है कि उसका बेटा बोंगो पृथ्वी ग्रह पर जाए और उसे पकड़ ले। पृथ्वी ग्रह पर सनी नाम का एक लड़का रहता है जो पूरे दिन एलियंस के बारे में शोध करता रहता है, क्योंकि वह एलियंस का जुनूनी है। उसकी एक बहन है जिसका नाम शिवानी है। बोंगो अपने मिशन के लिए अपने अंतरिक्ष यान से पृथ्वी ग्रह पर पहुंचता है। सनी का एक सबसे अच्छा दोस्त है जिसका नाम शक्ति है, जिसके साथ वह क्रिकेट खेलता है। सनी अपनी दादी, बहन और अपने पिता के साथ रहता है। कुत्ते बोंगो को देख सकते हैं और वे उस पर भौंकते हैं, लेकिन बोंगो अपनी जादुई शक्तियों का उपयोग करके उन्हें सम्मोहित कर देता है और बोंगो कहीं से भी गायब हो सकता है, जो मनुष्यों को उसके अजीब रूप को देखकर भ्रमित करता है। बोंगो फिर से शोध करना शुरू कर देता है और उन सभी नई चीज़ों की खोज करता है जो पृथ्वी ग्रह पर मिलती है।
वह एक होटल किराए पर लेता है और होटल मैनेजर को उसे परेशान न करने के लिए कहता है। लेकिन मैनेजर उसके ठिकाने के बारे में असली हीरा के साथियों को बता देता है और होटल के बेल बॉय उसे पकड़ने पर कीमत कमाने के लिए पुलिस को हीरे के बारे में बता देते हैं। बोंगो टेलीविज़न पर अपने पिता से बात करता है। पुलिस हीरा उर्फ बोंगो को पकड़ लेती है, लेकिन बोंगो को अपनी तरह का कोई महसूस होता है और उसका मानवीय रूप डगमगाने लगता है। वह जानता है कि आर्यन ही औरंगो है। औरंगो यानी आर्यन हीरा को देखते ही गायब हो जाता है। आर्यन के दोस्त हैं जो उसे असली आर्यन समझते हैं। क्या बोंगो नकली आर्यन को पकड़ पाएगा? आगे जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर पूरा आर्टिकल पढ़ सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।